हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आज एक ऐसे शेयर के बारे में बात करने वाले हैं जिसने कि भारी आर्डर होने के बावजूद लंबे समय तक अपने रिजल्ट में वो चीज़ नहीं दिखाई जो कि दिखानी चाहिए थी, लेकिन अब जो रिजल्ट आया है उसमें जो भारी ऑर्डर था उसका रिजल्ट दिखना शुरू हो गया है। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ shakti pump के बारे में। Shakti Pump में जितने ऑर्डर थे उस हिसाब से इसका रिजल्ट नहीं आ रहा था, लेकिन अब रिजल्ट में ये चीज़ें शो होने लगी है। ऐसे ही एक प्लस बोनस शेयर की मैं बात करने वाला हूँ जो कि इस तरह का काम कर रहा है और उसके रिजल्ट में वो चीज़ें दिखाई नहीं दे रही है, लेकिन आने वाले समय में दिखाई देगी, इसलिए उस शेयर को भी आप फोकस में रखना। पहले Shakti Pump को देखते हैं। देखिए, इसकी जो सेल्स है 58% से ईयर ऑन ईयर ग्रो हुई है। ईयर ऑन ईयर मतलब दिसंबर 23 से दिसंबर 22 की बात करते हैं, और जब क्वार्टर ऑन क्वार्टर कहते हैं तो पिछले तिमाही से बात करते हैं, यानी सितंबर 23 से तुलना करते हैं। वहीं इबिटा की बात कर लें तो इबिटा आप देख सकते हैं कि 224% से अप हुआ है। इक्कीस का इबिटा हुआ करता था, अभी फ़िलहाल में इकहत्तर का दिखाई पड़ रहा है। और नेट प्रॉफिट की बात कर लें तो नेट प्रॉफिट जो है कि 302% जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा माना जाएगा, 11 करोड़ से बढ़ के 45 करोड़ आ चुका है। दोस्तों, यहाँ पे बात करेंगे ईपीएस की, तो ईपीएस आप देखेंगे तो 302% से जंप हुआ है, 6 से ईपीएस बढ़ के अब 24 चुका है। यानी हम बात करें कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर, तो दोनों तरीके से कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है, चाहे ईपीएस है चाहे सेल्स है, सभी ग्रो हुआ है। सेल्स की बात कर लें तो सेल्स जो है कि थ्री टाइम्स हो गया है पिछले क्वार्टर के मुकाबले, लेकिन पिछले ईयर से हमने तुलना किया तो आप देखेंगे कि 58% ही अप है। तो दोस्तों, ये तो रहा इसका रिजल्ट। अब हम देखेंगे इस कंपनी के बारे में और जानेंगे ये आगे क्या करने वाली है, यानी आगे इस स्टॉक में क्या हो सकता है। यहाँ पे आप देखेंगे कि इस कंपनी का जो मार्केट कैप है उन्नीस सौ सैंतालीस करोड़ रुपए है, यानी एक स्मॉल कैप की कंपनी है। एक हज़ार उनसठ की प्राइस पे ट्रेड कर रही है और मैं आपको बता दूं कि यह प्राइस इसका एक रिजनेबल प्राइस है। यहाँ पे आप देखेंगे कि हाई 1225 का है, 388 का लो है, स्टॉक का पी 35 है जबकि इंडस्ट्री का पी 31 है और आर ओ सी 10 है, आर ओ ई 5 है। ये सभी अच्छे रिजल्ट के बाद सुधर जाते हैं और ये सुधरने वाले हैं। फेस वैल्यू 10 है, यानी कभी भी आपको एक के बदले 10 शेयर मिलेंगे। बुक वैल्यू दो सौ उनतीस रुपये है। आप देखेंगे कि इंट्रिंसिक वैल्यू सात सौ दस रुपये है।
दोस्तों पेग रेशियो के हिसाब से यह स्टॉक अभी काफ़ी ज़्यादा अंडर वैल्यूड शो हो रहा है क्योंकि माइनस में है। दोस्तों मैं क्यों कह रहा हूँ कि इसका एक रीजनेबल वैल्यूएशन है, क्योंकि इसके पास बहुत बड़े ऑर्डर हैं और साथ में ये कंपनी जो काम करती है वो कभी बंद होने वाले नहीं है। यहाँ पे आप देखिए कि shakti pump के बारे में जो चीज़ें मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ये shakti pump एक काफ़ी ज़्यादा अच्छा पंप बनाती है इंडस्ट्री के लिए, घर के लिए, या फिर यूँ कहें कि जहाँ भी पंप के प्रयोग किए जाते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं डोमेस्टिक, एग्रीकल्चर, इंडस्ट्रियल, साथ में सीवेज और ड्रेनेज में जो पंप यूज किए जाते हैं, सोलर में जो पंप यूज किए जाते हैं, रिन्यूएबल एनर्जी में, और साथ में कमर्शियल बिल्डिंग सेक्टर में जो पंप यूज किए जाते हैं, काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त प्रोडक्ट बनाती है। फ़िलहाल में सोलर वाले जो सोलर वाले प्रोडक्ट हैं काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहने वाले हैं, क्योंकि मनरे जो कि रिन्यूएबल मिनिस्ट्री है वहाँ पे भी ये कंपनी सप्लाई शुरू कर चुकी है। और साथ में जो और सेक्टर हैं जैसे कि होम, एग्रीकल्चर, ये तो होने ही वाले हैं। अब हम बात करते हैं इसके प्रोडक्ट कैटलॉग की। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि प्रोडक्ट कैटलॉग में सोलर कैलकुलेटर भी है। अभी हम कुछ चीज़ें और देखते हैं। अगर मैं एक शब्द में कहूँ तो इस कंपनी के जो प्रोडक्ट है ना काफ़ी ज़्यादा उम्दा कैटेगरी के होते हैं और काफ़ी लॉन्ग होराइजन के प्रोडक्ट हैं, यानी अच्छे चलते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे समरसेबल पंप है, पचास हर्टज, साठ हर्टज समरसेबल पंप। उसी के साथ आप देखेंगे कि पैंतालीस एस और इस तरह के जो इसके मॉडल हैं वो दिखाया जा रहा है। सोलर डीसी भी कंपनी बनाती है, सोलर पीवी पैनल कॉन्फ़िगरेशन का भी काम करती है। यहाँ पे आप देखेंगे कि ये मोस्टली जो बेनिफिशरी है पंप को लेकर है। अब हम बात करने वाले हैं कुछ और चीज़ों के, जैसे कि ये तो पंप हो गया, अब मोटर को देखेंगे। यहाँ पे कंपनी कुछ मोटर भी बनाती है। आप देखेंगे कि समरसेबल मोटर भी बनाती है और उसी के साथ सरफेस मोटर और उसी के साथ शक्ति स्लिप सिंड्रोनस मोटर भी ये कंपनी तैयार करती है। तो आप चाहो तो इसमें जाके, इसके वेबसाइट पे जाके आप देख सकते हो, समझ सकते हो। ये कुछ इमेजेज है जो कंपनी प्रोड्यूस करती है, बनाती है, जैसे कि ए वन स्मार्टर स्टार्टर, साथ में सी आर पी में ये जो कि मोटर है दिखाई पड़ रहा होगा आपको, डी यू डी टी फिल्टर और एलीट सॉफ्ट स्टार्टर आप यहाँ पे देख पाओगे। ये इस तरह के प्रोडक्ट ये कंपनी प्रोड्यूस करती है, जो कि इंडस्ट्रियल, होम या फिर यूँ कहें कि जहाँ भी चाहे एग्रीकल्चर हो, हर जगह इसके प्रोडक्ट यूज किए जाते हैं और ये कंपनी इसी तरह से काम करती है। अब हम बात करने वाले हैं कंपनी के कुछ और बेहतरीन मुद्दों के बारे में, आपको इसे क्यों लेना चाहिए। <clears throat> जैसा कि मैंने बता दिया कि कंपनी अब परफॉर्म करना शुरू कर चुकी है। अब हम इसके क्वार्टरली रिजल्ट में जाके आपको बताते हैं। यहाँ पे आप देखिए कि कंपनी जून तेईस में एक सौ तेरह करोड़ की सेल्स, माफ़ करना, एक सौ तेरह करोड़ की सेल्स थी और यहीं पे जो है कि इससे पहले कंपनी को ऑर्डर मिलना शुरू हो गया था, लेकिन अच्छा परफॉर्म नहीं करके दिखा रही थी। इसके बाद कंपनी आप देखिए दिसंबर तेईस में अपने सेल्स में काफ़ी ज़्यादा बढ़ोतरी की है, साथ में कंपनी के कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है उसमें बढ़ोतरी हुई है। तो जो फॉरवर्ड पी है काफ़ी ज़्यादा कम होने वाला है, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि इसमें निवेश करना बनता है। एक बार फॉरवर्ड पी को कैलकुलेट करके देखते हैं। दोस्तों यहाँ पे आपको पी थर्टी फाइव का दिख रहा है, लेकिन अगर हम फॉरवर्ड पी से तुलना करेंगे तो ये हो जाएगा टेन का। फॉरवर्ड पी क्या होता है दोस्तों कि जब हम चार, जैसे कि अभी फ़िलहाल में जो पी दिख रहा है हमारा पैंतालीस, यहाँ पे फोर्टी फाइव दिख रहा है, इसमें हम फोर से मल्टीप्लाई करेंगे और इसके फोर से मल्टीप्लाई करने के बाद उन्नीस सौ सैंतालीस में भाग दे देंगे तो वो हमारा आ जाएगा फॉरवर्ड पी। हम ये आशा कर रहे हैं कि कंपनी इसी तरह से परफॉर्म करेगी, तो इस तरह से हम फॉरवर्ड पी निकालने की कोशिश करते हैं। एक बार हम यहाँ पे देखेंगे कंपनी के पी को, तो आप देखेंगे कि इसका पी सेवनटीन का निकल के आ रहा है, जो कि फॉरवर्ड पी के हिसाब से ये फिट बैठ रहा है, हमें इसमें निवेशित होना चाहिए। अब हम चलते हैं कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट को हमने देख लिया। यहाँ पे अब कंपनी को ये ये हमें देखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आने वाला दो हज़ार चौबीस का मार्च काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है इस कंपनी के लिए। बैलेंस शीट को देखें तो कंपनी के पास जो रिजर्व है चार चार सौ तीन करोड़ का आपको दिखाई पड़ रहा होगा और बोरोइंग जीरो है। दोस्तों कंपनी लगातार एक्सपेंशन कर रही है और उसी के साथ आ, कंपनी का जो एसेट है वो भी बढ़ता जा रहा है, लेकिन अभी यहाँ पे दिसंबर का एसेट शो नहीं हुआ है, तो इसलिए आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। यहाँ पे हम बात कर लें शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो शेयर होल्डिंग पैटर्न ठीक ठाक दिखाई पड़ रहा है, नहीं कि शेयर होल्डर ने अपने जो है कि शेयर बेच दिए हैं, ये तो चीज़ें आपको देखने को यहाँ पे मिल रही होगी आराम से। दोस्तों एफ I I की बात कर लें तो F I I point four nine है और D I I point three one है। पब्लिक की बात कर लें तो पब्लिक आपके पास फोर्टी थ्री परसेंट की है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पब्लिक रमेश चिमानी शाह two point nine eight percent की होल्डिंग के साथ है और ये लगातार अपनी होल्डिंग को इंक्रीज किया है इन्होंने। और उसी के साथ स्नेहल भूपेंद्र शाह जी हैं टू परसेंट की होल्डिंग के साथ इस स्टॉक में बने हुए हैं। तो दोस्तों ये तो रहे एच एन आई निवेशक। आपको इस स्टॉक में क्या लगता है? यहाँ पे आप देखेंगे कि जैसा कि मैंने बता दिया कंपनी क्या काम करती है, तो पंप, मोटर, साथ में कंट्रोलर भी बनाती है। और मैंने अदर के बारे में बात नहीं किया, जैसा कि आप देखेंगे मैकेनिकल सील और हाइड्रो न्यूमैटिक पीएलसी पैरामीटर, क्योंकि सभी लोग इसके बारे में नहीं जानते तो इसलिए मैंने इसके बारे में बात नहीं किया। यहाँ पे ये चीज़ें भी बनाती है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा इस पे इस इस पे पकड़ नहीं है इसकी। एप्लीकेशन की बात कर लें तो कहाँ कहाँ प्रयोग होता है, जैसा कि मैंने बता दिया, agriculture, building, oil, gas, metal mining. और जो मार्केट शेयर है कंपनी का, यहाँ पे आप देखेंगे कि ये डोमिनेंट है, इसमें थर्टी परसेंट से ज़्यादा का मार्केट शेयर रखती है डोमेस्टिक सोलर पंप में। और यह कंपनी कुसुम स्कीम का सबसे बड़ा लाभप्रद कंपनी है, यानी सबसे ज़्यादा इसने ही फ़ायदा लिया है कुसुम जो योजना चली थी पंप के लिए उसका। अगर हम इसके देख लें कि जो इसका रेवेन्यू आता है कहाँ कहाँ से जनरेट होता है, तो मिडिल ईस्ट से 44 परसेंट का, यूएसए से 30 परसेंट का, अफ्रीका से 15 परसेंट का और एशिया से 7 परसेंट का रेवेन्यू कंपनी जनरेट करती है। गवर्नमेंट प्रोजेक्ट आप देखेंगे 67 परसेंट, एक्सपोर्ट 24 परसेंट और अदर से 9 परसेंट का। कंपनी के पास अपनी मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी, अपनी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट भी है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो, पढ़ सकते हो। दो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, एक पीतमपुरा एमपी में कंपनी ने मैन्युफैक्चरिंग यूनिट खुला है। फाइव लाख पंप पर एनम से ये कंपनी तैयार करती है यहाँ पे। उसी के साथ कंपनी आर एन डी पे भी फोकस कर रही है और कंपनी के सब्सिडरी भी है, दो दो डोमेस्टिक सब्सिडरी है और फोर इंटरनेशनल सब्सिडरी है इनकी। साथ में कंपनी के पास एक अच्छा खासा ऑर्डर बुक है, लगभग लगभग में हरेडा के साथ ही तीन सौ अंठावन करोड़ का और उसी के साथ प्लस दो सौ तिरानवे करोड़ का ऑर्डर बुक यहाँ पे शो हो रहा है। और उसी के साथ कंपनी का जो फ्यूचरिस्टिक प्लान है, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कंपनी जिस फील्ड में रहती है काफ़ी अच्छा प्रदर्शन करने की कोशिश करती है। फिलहाल में यह सोलर पे फोकस कर रहे हैं। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस ऑर्डर के अलावा कंपनी के पास 1603 करोड़ का और ऑर्डर मिला है महाराष्ट्र की तरफ से। और यहाँ पे आप देखेंगे कि ग्यारह सौ जो सॉरी एक हज़ार उनसठ का प्राइस है, काफ़ी ज़्यादा रिजनेबल लग रहा है मुझे। आपको क्या लगता है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। आप देख सकते हैं कि कंपनी के प्रॉफिटेबिलिटी के हिसाब से जो इसका पी है गिरता जा रहा है, कभी अस्सी का पी हुआ करता था, अभी फ़िलहाल में थर्टी फाइव का दिख रहा है। दोस्तों अगर प्राइस की बात कर लें तो ये प्राइस कब से अप होता हुआ दिखाई पड़ रहा है, तो आप देखेंगे कि कंपनी का प्राइस ठीक ठाक है, ये नहीं कि बहुत ज़्यादा ऊपर चढ़ गया है और आप इसे ले नहीं सकते। तो आप चाहो तो इसे ख़रीद सकते हो और आने वाले समय में इसे अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हो। तो Shakti Pump के बारे में ये रहा दोस्तों वीडियो। आपको यह स्टॉक कैसा लगता है? इसके प्राइस के हिसाब से लग रहा है कि यह सिक्लिकल है।